बॉलिवुड का सबसे जाना माना परिवार बच्चन परिवार जिसका एक एक मेंबर बॉलिवुड में अपना नाम चमका चुका है ये परिवार सिर्फ इसी लिए नहीं बलकि अपनी एकता के लिए भी जाना जाता है जहां इस परिवार की बहू विश्व की सबसे सुन्दर इस्त्री रह चुकी है वहीं इसी परिवार में अमिताब बच्चन जैसी सक्षियत ने भी जन लिया है इसी परिवार की एक जोड़ी है एश्वर्या और अभिशेग चिनकों हमेशा सराहा गया है जिनकी जोड़ी को लोग खासा पसंद करते हैं लेकिन इधर वीच काफी दिनों से ये अफवा उड़ रही थी कि एश्वर्या और अभिशेग का तलाक होने वाला है पहले पहल तो लोगों ने इस चीच को अफवा ही समझा लेकिन इन अफवाहों पर मुहर्त तब लग गई जब एश्वर्या राय के ससुर्यानी की अमिताब बच्चन ने उन्हें इंस्ट्राग्राम पर अनफॉलो कर दिया उनके ऐसा किये जाने पर लोगों को कहीं न कहीं यकीन हो गया कि इस परिवार में कहीं न कहीं कुछ ठीक नहीं चल रहा है सुत्रों की माने तो अश्वर्या राय ने अब अपना ससुराल भी छोड़ दिया है और वो उस घर से निकल कर बाहर आ गई है एक सोर्स ने ये बताया कि एश्वर्या और अबिशेक के बीच बहुत दिनों से कुछ भी ठीक नहीं चल रहा था और ये दोनों सिर्फ अपनी बच्ची के लिए एक साथ थे लेकिन इस बीच जब अमिताब जी ने अपनी 2800 करोड की प्रॉपर्टी का बटवारा किया और इस प्रॉपर्टी को उनों ने बराबर बराबर अपने दोनों बच्चों यानि की अबिशेक बच्चन और श्वेता बच्चन के बीच बाट दिया तब से एश्वर्या और अबिशेक के तलाग की अफ़वाओं ने तो बिलकुल जूर ही पकड़ लिया था गहर तलब है कि मिताब बच्चन जी अब 81 साल के हो गए हैं और मुंबई में उनके 5 बंगले हैं जिसमें से एक बंगला जिसका नाम प्रतीक शा उन्होंने अपनी बेटी के नाम कर दिया है जिस बंगले की कीमत तकभग 50 करोड रुपए है शायर यही कुछ बाते हैं जो एश्वर्या जी को पसंद नहीं आई और एश्वर्या ने अपना ससुराल छोड़ने का मन बना लिया इसी के साथ साथ एक सोर्स ने ये भी बताया कि अब शेक और एश्वर्या के बीज भी काफी अन्बन चल रही है तो लगभग लगभग इन खबरों की पुष्टी हो चुकी है बस कुछ पक्ते दौर पे कभी आना बाद